नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं health id card को आप कैसे बना सकते हो। इंडिया में ऑलरेडी 306 करोड़ मेंबर ने बना चुका है। अगर आपने अभी तक नहीं बनाया, इस वाले वीडियो को देखने के बाद ही जाके आपको पता चलेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
पहले आपको क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। मोबाइल से भी कर सकते हो, लैपटॉप, कंप्यूटर आपके पास जो भी है। आपको क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है health ID card online apply, यही आपको टाइप करना है। उसके बाद सर्च बार में क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो 306 करोड़ मेंबर ने यहाँ पर ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका है health id card के लिए। अगर आप भी यहाँ पर health id card बनवाने चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखा दे रहा है जनरेट हेल्थ आईडी, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इसी टाइप के पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पर न्यू इंटरफेस इसी टाइप के आपको दिखाई देगा। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आपको क्या करना है, आधार कार्ड के थ्रू यहाँ पर आप बना सकते हो। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, ड्राइविंग लाइसेंस के थ्रू भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास आधार कार्ड भी नहीं है, अपने पास ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। वो भी मैंने आप लोगों को लास्ट में बताने वाला हूँ। अभी मैंने आप लोगों को बताने वाला हूँ आधार कार्ड के थ्रू आप कैसे health id card create कर सकते हो। इसके लिए क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है जनरेट वाया आधार, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। अगर आपके पास आधार नंबर है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आधार नंबर फिल कर देना है। अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है, वर्चुअल आईडी है, तो भी यहाँ पर आप वर्चुअल आईडी भी फिल कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर वर्चुअल आईडी और आधार कार्ड के नंबर यहाँ पर आप चेक करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अपने आधार नंबर या वर्चुअल आईडी दोनों में आपने जो भी फिल किया आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। मैंने यहाँ पर आधार नंबर फिल कर लेता हूँ। आधार नंबर फिल करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है I agree, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है I am not a robot, तो आपको क्या करना है, ये जो बॉक्स दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर पे आपके पास एक ओटीपी आएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लिक यार, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। लेकिन आपको ध्यान रखना है, ये जो टाइमर चल रहा है ये जब जीरो हो जाएगा तो ही जाके आपको क्लिक here में क्लिक कर देना है। मेरे पास यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, मैंने यहाँ पर ओटीपी फिल कर लेता हूँ। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया, आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पर क्लिक here दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक करके आपको दोबारा ओटीपी मंगवा लेना है। मेरे पास आ चुका है यहाँ पर ओटीपी, मैंने यहाँ पर ओटीपी फिल कर दिया। उसके बाद यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे जो प्रोफाइल है यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जो कि आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स है यहाँ पर फैज हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर डिटेल्स अगर आप चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। अपने फोटो आपको यहाँ पर दिखाई देगा।
अपने आधार कार्ड में जो भी नाम है आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद अपने लास्ट नेम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आपके मिडिल नेम है यहाँ पर मिडिल नेम दिखाई देगा। उसके बाद अपने डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप मेल हो तो आपको यहाँ पर मेल दिखाई देगा, अगर आप फीमेल हो तो फीमेल दिखाई देगा।
उसके बाद आपको यहाँ पर एक वर्चुअल आईडी क्रिएट करना होगा, जो कि आपके नाम आप यहाँ पर फिल कर सकते हो, नहीं तो आपको क्या करना है, अपने ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पर फिल कर देना है। लेकिन आपको ध्यान रखना है, अगर दूसरे के नाम पे कोई भी आईडी होगा आपको इसी तरीके से आपको रेड कलर दिखाई देगा। तो आपको क्या करना है, सही तरीके से अब अपने वर्चुअल आईडी को क्रिएट करना है, जो कि किसी के नाम पे यहाँ पर ना हो।
अब यहाँ पे देख सकते हो हमारे यहाँ पर वर्चुअल आईडी क्रिएट हो चुका है। उसके बाद क्या करना है, अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ईमेल आईडी फिल कर देना है। अगर आपके पास नहीं है ईमेल आईडी तो यहाँ पर आप खाली छोड़ सकते हो।
उसके बाद आपको क्या करना है, अपने स्टेट आपको यहाँ पर चूज करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेना है।
उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। आपको यहाँ पर अपने आईडी मिल चुका है। उसके बाद क्या करना है, नीचे की तरफ आना है। आप यहाँ पे देख सकते हो आपके health id card नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देगा, अपने वर्चुअल आईडी आपको यहाँ पर दिखाई देगा, अपने डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आप फीमेल मेल हो तो आपको यहाँ पर अपने हिसाब से दिखाई देगा, अपने मोबाइल नंबर यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप डाउनलोड करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपके जो health id card यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो कि यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ओपन दिखाई दे रहा है, ओपन के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रिंट आउट ले लेना है, नहीं तो डाउनलोड कर लेना है। अगर आप चाहते हो कुछ करेक्शन करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है my account, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। एडिट प्रोफाइल आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पर पासवर्ड सेट कर सकते हो, यहाँ पर अपने ईमेल आईडी को अपडेट करा सकते हो। उसके बाद अपने मोबाइल नंबर यहाँ पर अपडेट करा सकते हो, री केवाईसी यहाँ से आप कर सकते हो, आप डिलीट कर सकते हो यहाँ से। अगर आप चाहते हो यहाँ पर आप health id card नहीं चाहिए, डिलीट करना है, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करके आप डिलीट भी कर सकते हो। अब मैंने आप लोगों को बताया हूँ, अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो कैसे आप क्रिएट कर सकते हो। इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर फर्स्ट पेज पर आ जाना है। फर्स्ट पेज पर आने के बाद यहाँ पर अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करके आप आधार कार्ड के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास कोई भी नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लिक यार, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपने मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आना है, ये जो छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये जो बॉक्स दिखाई दे रहा है I am not a robot, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास एक ओटीपी आएगा, आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने नाम आपको यहाँ पर फिल कर देना है, मिडिल नेम यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद अपने लास्ट नेम फिल कर देना है। अगर आपके पास मिडिल नेम लास्ट नेम नहीं है तो आपको यहाँ पर खाली छोड़ देना है, ओनली फर्स्ट नेम यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपने डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। आप पुरुष हो तो पुरुष के ऊपर क्लिक करना है, अगर आप महिला हो तो महिला के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर आपने वर्चुअल आईडी चूज करना है, जो कि मैंने पहले बताया था, उसी तरीके से आपको यहाँ पर वर्चुअल आईडी चूज कर लेना है। उसके बाद आपको कोई भी पासवर्ड चूज करना है।
यहाँ पर जो पासवर्ड चूज किया आपने, यहाँ पर सेम पासवर्ड फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद अपने एड्रेस आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टेट के ऊपर क्लिक करना है। अपने स्टेट आपको यहाँ पर चूज करना है। स्टेट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है डिस्ट्रिक्ट, तो आपको क्या करना है, अपने डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर चूज करना है। सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके जो health id card है यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। अगर आप डिटेल्स चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। दोस्तों ये था थोड़ा जानकारी। जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। जैसे मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा आपके भाई नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।